अर अब आपको बताते हैं इस पूरे विवाद में अब तक क्या क्या हुआ है कपल मिश्रा ने केजरिवाल पर पैसे लेने का आरोप लगाया सतिंद्र जैन से दो करोड रोपे लेने का आरोप लगाया कपिल मिश्रा ने टैंक कर घोटाले की जांच रोकने का आरोप लगाया कपिल मिश्रा ने सतिंद्र जैन पर केजरिवाल के रिष्टेदारों को फादा पहुंचाने का आरोप लगाया सतिंद्र जैन पर केजरिवाल के रिष्टेदार के लिए जमीन की डील कराने का आरोप लगाया कपिल मिश्रा ने सुमबार को ACB अधिकारियों से मुलाकात की और ACB अधिकारियों को कपिल मिश्रा ने टैंक कर घुटाले के सबूत सौंपे आम आदमी पार्टी ने कपिल मिश्रा को पार्टी से सस्पेंट किया रहे और कपिल मिश्रा के आरोपों के बाद अब केजरिवाल विपक्ष के निशाने पर भी हैं बीजेपी और कॉंग्रेस निदा केजरिवाल से अब इस्तीफे की मांग कर रहे है देखिए जहां तक केजरिवाल जी का सवाल है जब उनके उपर विशे उठता है जब उनके उपर कोई खुलासा होता है तो पूरी दुनिया जूटी हो जाती है सब लोग एजेंट हो जाते हैं और केवल और केवल वही सच्चे होते हैं बाकि AAP जो आम आदमी पार्टी थी अब्यूजिंग अन अक्यूजिंग पार्टी ये उनका इतिहास ही रहा है दूस्यों को गाली देना और बाद में कहना कि देखिया आपने इस्तिफा नहीं दिया तो आज जब ये पूरा विशे केजरिवाल जी पे आया है जिस तरीके से प्रशान भूशन योगिंदर यादव अनन्द कुमार ने जब बुला तो उनको भी निकाल दिया गया तो कोई भी आदमी जो पार्टी के अंदर बोलता है उसके खिलाफ में कारवाई होती है तो फिर आंतरिक लोक्तांतर कहा है इस पार्टी का जो कहकर के इन्होंने पार्टी बनाई थी आंतरिक लोक्तांतर कहा है इस पार्टी के अंदर जो कहकर के इन्होंने पार्टी बनाई थी भरश्टाचार के खिलाफ लडने वाली पार्टी के लोग खुद भष्टाचार के अंदर सनलगन पायक जा रहे हैं तो जो मुख्य मुद्दे जिनको लेकर के पार्टी बनी थी वो सारे के सारे मुख्य मुद्दे एक एक करके धारशाई होते जा रहे हैं और अब आपको बताते हैं कौन है कफिल मिश्टा दिली की करावल नगर सीट से आम आदमी पार्टी के विधायक हैं भष्टाचार के खिलाफ अन्ना हजारे के आंदोलन में शामिल रहे केजरिवाल के साथ उनके एंजियो परिवर्तन में काम किया है कफिल मिश्टा यूकी के दिवरिया के रहने वाले हैं कफिल मिश्टा और इस्ट एमसीडी से बीजे पी की मेर रह चुकी अन्नपोरुणा मिश्टा के बेटे हैं कफिल मिश्टा